ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं करक राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 जुलाई से 18 अगस्त याने की इन 20 दिनों के आपकी राशी के महराशी फल्क के बारे विए की आपकी राशी वालो के लिए 30 जुलाई से 18 अगस्त याने की इन 20 दिनों के समय कैसा रहने वाला है इन 20 दिनों में आपको किन किन चीजों से फायदा होगा किन किन चीजों से आपको साथधान रहना होगा और साथ इसाथ इन 20 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें, बिल्कुल भी वीडियो को मिस ना करें क्योंकि यह वीडियो आपकी राशी वालों के लिए बहुती महत्पपूर्ण वीडियो रहने वाली है यह दोस्तों वीडियो का के सुरू करें, सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान सूरदेव के सच्चे वक्ते से वीडियो को लाइक करें सबसे पहले और सच्चे दिन से कमेंट्स वोक्स में जैस सूरदेव अवसे लिखें जिससे भगवान सूरेदेव का सिर्वाद आपको शिरी पराप्त हो सके तो चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान सूरेदेव का सिर्वाद से आपकी राश्वी वालों के लिए 30 जुलाई से 18 अगस यह महत्पापॉन समय दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पून रूप से आपके पक्ष में हैं आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वैशशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के पृती पून एकागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसे भी परिश्तिती में शामान्य रहते हैं आप अपने कर्म वे प्रुशार्थ के माध्यम से अपनी उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन से संबंदित कोई महत्पपून कर रहें शंपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अफशर हैं इसलिए आप प्रियास रत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किसी नज़िदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे साथ साथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उरजावान महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास वे पराक्रम से अपने कार्यों को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथ साथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदि कार्यों रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूरा होने के योग बन रहे हैं साथ साथ किसी प्रोपर्टी को खरीदन संबंदी योजनाय भी बनेंगी आपका वैज्यानिक दरश्टिकोन तता उन्नत सोच आपके घर तता व्यवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथ साथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विद्यार्तियों को उचित सफलता प्राप्ट होगी आप अपने लक्षे के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित काम करने में सफल रहेंगे भूमी या वाहन के लिए रण लेने की भी योजनाई बनेंगी परन्तु जल्द ही आप उसे चुकता करने में भी शक्षम भी रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़े से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोध वे गुस्से पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथ साथ इस्तियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कारण का सहरा आप ना लें अन्यता कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई व्यक्ति आपसे चिकनी चुपड़ी बाते करके आपकी कोई गुप्त बात निकल वा सकता है इसलिए आप साथ इसाथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबंद बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरीत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान स हो सकती है दोस्तों साथि साथ यह समय नकारत्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके द्वारा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती हैं कभी कभी गुस्से में आप आक्रमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तों साथि साथ यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तितियों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियं इस्तेदार से संबंदित एप्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तों साथि साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्ने लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति कि सला आप अवस चलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतिनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिवारिक परिस्तितियां पू परिस्तितियों में जीवन साती का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होगा प्रेम संबंद भी मर्या दित रहेंगे दोस्तों साथी साथ यह समय परिवार में शुक्सांति का वातावरण बना रहेगा मित्रों के साथ परिवारिक गैट टूगेदर प्रसंदता वे नई उर प्राप्त करेगी जिस से परिवार में खुस नुमावाता वरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तों बात अगर आपके करियर और वैवसाय की करें तो यह समय वैपार में कुछ परेशानिया महसूस होंगी नए तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा अपने निर्णे को ही प्रात्मिक ता दें कोई नजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपके लिए बहुती लाबदायक साबित होगी नोकरी पेसा व्यक्ति अपने ओफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साथ साथ वैपार को पुनहें उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करेंगे आंसिक रूप से आपको सफलता विप्राप्त होगी परन्तु कुछ विरोधा भासी प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें नोकरी में लक्षय को पूरा करने के लिए किसी प्रिकार के तनाव वे टकराव होने की इस्तिती बन रही हैं परन्तु अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी व्यक्तिक की सला आपको मुश्किल परिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद दोस्तों साथी साथ वेपार में भहुत अधिक आपको मेहनत और परिश्रम करने की आवश्क्ता है यह समय आपको कुछ शकारात्मक प्रिणाम भी प्राप्त होंगे तता विस्तार संबंदी कुछ नई योजनाई भी बनेंगी परन्तु अपने काम के क्वालटी पर और प्रजर रखना आपके लिए अति आवश्क है आपकी वेपारी के सूचनाएं भी लीक हो सकती हैं परन्तु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब, कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल करवाएगा किसी को पैसा देने से पहले धनकी वापसी किसी भी सुनिचित करना आपके लिए अति आवश्क है अन्य था आपका पैसा भी फस सकता है सावधान रहें दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय वहन बहुती आप सावधानी पूरवक चलाएं किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन हलकी फुलकी मौसमी बीमारी जैसे खांसी जुखाम आपको रह सकता है इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें तनाव अवसाद वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप बच कर रहें अपनी दिंचरिया और खानपान को विवस्तित रखें दोस्तों साथ सा मंदित परिसानियों से यह समय आपको राहत मिलेगी रोग निर्वत्ती के लिए प्रकर्तिक तरीकों को अधिक अपनाए इसके लिए आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतीत करें ऐसा करना आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा